हेलो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंडियन ज्योग्राफी से है, Indian Land Border. तो शुरुआत करते हैं। देखो, जो इंडिया के बॉर्डर हैं वो लैंड बॉर्डर हैं, वो सात कंट्री से लगते हैं। वो सात कंट्री कौन कौन सी हैं? वो हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। इनमें जो सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगती है इंडिया की वो बांग्लादेश के साथ लगती है, चार हज़ार सत्तानवे, चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर। उसके बाद चाइना चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर। ये इस तरह ये फिगर याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो ये है इनका डिक्रीजिंग ऑर्डर याद करना जरूरी है। जैसे बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, और सबसे छोटा बाउंड्री लगती है अफगानिस्तान के साथ। और कुछ फैक्ट देख लेते हैं। टोटल बॉर्डर इंडिया का लैंड बॉर्डर पंद्रह हज़ार एक सौ छः पॉइंट सात किलोमीटर है। और इंडिया का जो बॉर्डर रन करता है वो सत्रह स्टेट से रन करता है, यानी हमारे जो सत्रह स्टेट हैं वो किसी दूसरी कंट्री को छूते हैं। उनमें जो बाउंड्री टच करती हैं वो बानवे डिस्ट्रिक्ट हैं। और त्रिपुरा जो एक इंडिया स्टेट है वो बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ है। तो ये शुरुआत कर लेते हैं इंडिया के बॉर्डर से। ये पाकिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार, और बाकी हम आगे आने वाले मैप में देख लेंगे। अब इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर जो टोटल लेंथ है वो चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर है। और जो बॉर्डर को टच करने वाले स्टेट हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में वो है वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय, असम और मिजो मिजोरम। तो ये है, जैसे ये बांग्लादेश है तो ये जो स्टेट, ये बॉर्डर टच हुआ है ये वेस्ट बंगाल से हुआ है। उसके बाद ये असम, ये मेघालय और ये त्रिपुरा और ये मिजोरम। और अगर डिक्रीजिंग ऑर्डर में देखें तो वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय, असम और मिजोरम। और जो इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर है उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से हैं? एक है तीन बीघा कॉरिडोर जो इंडिया ने बांग्लादेश को लीज पर दे रखा है, दे रखा है जिससे कि बांग्लादेश की जो एनक्लेव है इंडिया में उस पर वो एक्सेस कर सके। एक है Red Cliff line. Red Cliff line इसलिए क्योंकि ये जो इंडिया बांग्लादेश का बॉर्डर था वो रेड क्लिफ ने डिसाइड किया था 1947 में। और लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2015 में रेटिफाइड हुआ था। इसमें क्या हुआ था कि 111 बॉर्डर एनक्लेव्स हमने बांग्लादेश को ट्रांसफ़र कर दिए और बांग्लादेश ने इक्यावन एनक्लेव्स हमें ट्रांसफ़र कर दिए।
और इसकी ट्रिक है याद करने की कि बॉर्डर कौन कौन से टच करते हैं। टाइम ए एम पी एम, यानी टाइम में टी देखना है, टी यानी त्रिपुरा, ए एम यानी असम मणिपुर और नहीं सॉरी असम मिजोरम, और पी एम पश्चिम बंगाल और मेघालय। जैसे यह है time A M P M, time से टी से त्रिपुरा, असम मेघालय, और पी एम से वेस्ट बंगाल का पश्चिम बंगाल और, और मिजोरम। तो टाइम ए एम पी एम ये ट्रिक है, इसे याद रखने की। त्रिपुरा और ये क्या कहते हैं असम, और ये मेघालय, पश्चिम बंगाल और मणिपुर। फिर है इंडिया का चाइना के बॉर्डर के साथ, तो इसमें है एल ए सी यानी line of actual control. India Pakistan के साथ एल ओ सी है यानी लाइन ऑफ कंट्रोल, और इंडिया चाइना के साथ एल ए सी है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये जैसे ये मैप है, तो जो ये ये लाइन है ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, और हमारा जो अक्साई चीन है उस पर चीन ने अधिकार किया हुआ है। मैकमोहन लाइन एक इम्पोर्टेंट लाइन है जो इंडिया के अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है, और चीन इस लाइन को नहीं मानता। अक्साई चीन एक एरिया है, इंडिया का एरिया जम्मू कश्मीर का, उस पर चाइना ने अधिकार किया हुआ है। और उसके बाद देख लेते हैं इंडिया चाइना बॉर्डर में McMahon line was part of 1914 Simla convention between British India और तिब्बत। 1914 में शिमला कन्वेंशन हुआ था ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत में, तो वो मैकमोहन लाइन खींची थी, और मैकमोहन लाइन ये खींच दी थी इन्होंने। ये मैकमोहन लाइन है, इसमें क्या हुआ कि यहाँ तिब्बत है और ये अरुणाचल प्रदेश है, और इससे बॉर्डर कौन कौन से टच करते हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड और सिक्किम और Arunachal Pradesh. Bordering state with China, यानी चाइना के साथ कौन कौन से, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। और इसकी ट्रिक है याद करने की, जम्मू का सिपाही अरुण हिमाचल पे उतरा, जम्मू का सिपाही हिम, अरुण हिमाचल पे उतरा। जम्मू यानी जम्मू कश्मीर, सिपाही यानी इसका ऐसा ही लेना है सिक्किम, अरुण यानी अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल याद रखना है, और उतरा से उत्तराखंड यानी ये याद रखना है।
फिर इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर, एलओसी यानी इंडिया के कश्मीर और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को जो नियंत्रण रेखा अलग करती है वो एलओसी है। ये शिमला पैक्ट 1972 में डिसाइड हुई थी। एक जीरो पॉइंट भी है। जीरो पॉइंट क्या है? इंडिया के जो स्टेट हैं गुजरात और राजस्थान, उसे पाकिस्तान के सिंध प्रांत से अलग करती है। इस तरह रेड क्लिफ लाइन 1947 में डिसाइड हुई थी और इसी के अकॉर्डिंग ही इंडिया पाकिस्तान में विभाजन हुआ था। और जो स्टेट टच करते हैं वो जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। ये जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। उसके बाद इंडिया नेपाल बॉर्डर, उसके टचिंग स्टेट कौन कौन से हैं? उत्तराखंड, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम। जैसे ये नेपाल है, इसमें उत्तराखंड, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, यहाँ से टच है वेस्ट बंगाल और सिक्किम। और इसकी याद करने का तरीका है U square B square S, यानी दो यू हैं, दो बी हैं, एक एस है। U square B square S, दो यू हैं तो उत्तराखंड यूपी, दो बी हैं तो नहीं बिहार बंगाल, और एस है तो सिक्किम। फिर उसके बाद है India Myanmar border. Bordering state कौन कौन से हैं? एक अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। जैसे ये म्यांमार है तो इसके बॉर्डरिंग स्टेट है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। या इसमें भी देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये इसे टच कर रहे हैं। और इसे याद करने का तरीका है अरुणा मामी, यानी अरुणाचल प्रदेश, अरु अरुणाचल प्रदेश, ना नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। और उसके बाद इंडिया भूटान बॉर्डर, और ये चार स्टेट्स हैं असम, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल और सिक्किम। याद करने का तरीका है S A A B, Sikkim, Arunachal Pradesh, Assam और बंगाल। यानी ये भूटान है, जैसे ये सिक्किम टच कर रहा है, ये बंगाल, ये असम और ये अरुणाचल प्रदेश, यानी चार स्टेट टच कर रहे हैं, सिक्किम, बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश। और उसके बाद देख लेते हैं इंडिया अफगानिस्तान बॉर्डर। वैसे अगर देखें तो इंडिया अफगानिस्तान एक्चुअल में कोई शेयर नहीं करते, लेकिन जो हमारा कश्मीर पाकिस्तान के पास है वो टच करता है। यहाँ पे ये अफगानिस्तान आ रहा है और ये टच करता है गिलगित बल्तिस्तान जो पाकिस्तान पाकिस्तानी कश्मीर में है, और ये सबसे छोटा बॉर्डर है और अभी इस पर इंडिया का कोई अधिकार नहीं है। Thank you, thank you very much. Please subscribe study GK.